बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं mohammad fayyaz vdotutorials.com की जानिब से आप लोगों के लिए एक नई वीडियो के साथ। तो व्यूअर्स, इस वीडियो सीरीज़ के अंदर जो है हम लोग concept of programming with PHP जो है वो सीख रहे हैं। तो व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कोड की आप फिक्र ना कीजिए, क्योंकि कोड आप डाउनलोड सोर्स में जाएंगे vdotutorials.com पे वीडियो के नीचे, तो आपको कोड जो है वो मिल जाएगा। और दूसरी बात, हम लोग PHP में काफ़ी आगे तक पहुंच चुके हैं। तो व्यूअर्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग करेंगे ग्लोबल एरे, बल्कि ग्लोबल एरे नहीं, मैं दो ग्लोबल वेरिएबल बताऊंगा। दरअसल इस वीडियो को, इस वीडियो का मेन मकसद ये है कि हम लोग यूज़र से इनपुट किस तरह लेते हैं PHP में। तो व्यूअर्स, क्लाइंट साइड जो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस हैं उसके अंदर भी हम लोग इनपुट लेते हैं यूज़र से, ठीक है। HTML से नहीं ले सकते, ये मैं अभी आपको आगे चल के समझाऊंगा। इसके अलावा बाकी हम क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेजेस जितनी भी हैं, जावा स्क्रिप्ट, जे क्यूरी और जितनी भी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग और भी लैंग्वेजेस हैं, तो उसमें भी हम लोग यूज़र से इनपुट ले सकते हैं। इसी तरह सर्वर साइड में भी इनपुट यूज़र से ले सकते हैं। तो मैं PHP में आपको बताऊंगा कि यूज़र से इनपुट हम लोग किस तरह से लेते हैं। तो व्यूअर्स, हम लोग अपने प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं और अपनी सर्विसेज ऑन करके, ठीक है। और व्यूअर्स, अगर आपको पता नहीं है कि किस तरह से PHP रन होती है, अगर आप हमारी पहली वीडियो देख रहे हैं तो आप vdotutorials.com पर आकर प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखिए, तो आपके आपको समझ में आए। और आप मुझे फीडबैक भी आप अपना ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप ज़रूर मुझे कमेंट्स कीजिए। तो व्यूअर्स, हम लोग एक फॉर्म बनाते हैं HTML का, ठीक है, क्योंकि अभी हम लोग HTML का काम कर रहे हैं तो इसलिए हम लोग PHP के स्कोप से बाहर निकल आए, ठीक है। जब हम PHP का काम करेंगे तो PHP के स्कोप दोबारा बना लेंगे या तो फिर उसी स्कोप में काम कर लेंगे, कोई इशू की बात नहीं है। और व्यूअर्स, मैं यहाँ पर दो इनपुट बना लेता हूँ, I N P U T input type text T X T text N M E name equal to T E S T test I N P U T test input, ठीक है। ये मैंने नेम दे दिया व्यूअर्स, मैं आगे चल के आपको बताऊंगा कि ये मैं नेम क्यों दे रहा हूँ। और यहाँ पे इनपुट टाइप सबमिट, ठीक है। तो व्यूअर्स, यहाँ पर मैंने, और यहाँ पर एक चीज़ हमें ये नहीं बोलनी है, M E T H O D, इसके दो T H O D method, इसके दो एट्रीब्यूट्स हैं, P O S T post C T I O N action, और हमारे पेज का नाम क्या I N. व्यूअर्स, मैं अभी आपको आगे चल के समझाता हूँ ये सारी चीज़ें। पहले मैं कोड कर लूँ क्योंकि थोड़ा सा HTML का काम कोड हमें ज़रूरत पड़ गया यहाँ पर। और मैं यहाँ पर बी आर भी लगा देता हूँ इसमें, वैसे बी आर की ज़रूरत नहीं है व्यूअर्स, कोई इतना बड़ा इश्यू नहीं होगा।
तो व्यूअर्स इसको हम रन कर लेते हैं पहले। तो व्यूअर्स अब आप यहाँ पर देख रहे हैं हमारे पास ये फॉर्म है, ठीक है। और अभी मैं आप गौर करिएगा, जब मैं सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप देख रहे हैं ये हमारा पेज रिफ्रेश हो रहा है, यानी हमारा पेज जो है वो रिफ्रेश हो रहा है, सर्वर पे काम कर रहा है, ठीक है। अब मैं एक काम इसके अंदर, जब हम पीएच और मैं अब इसके अंदर कोई डेटा डाल रहा हूँ तो ये डेटा मैंने डाला है लेकिन यूज़र को नहीं जाएगा ये, ठीक है। ये डेटा मतलब हमारे सर्वर पे कहीं जाएगा नहीं, सॉरी यूज़र से मैं इनपुट ले रहा हूँ, यूज़र से इनपुट अब हम ले रहे हैं लेकिन ये इस इनपुट का कुछ भी नहीं हो रहा है, बस पेज रिफ्रेश हो रहा है इस पर। अब व्यूअर्स हम लोग ये इनपुट जो हम इंटर कर रहे हैं ना यहाँ से, इसको हम php के थ्रू अपने पास रखेंगे, चाहे अब हमारी मर्जी हम डेटाबेस में डालें, चाहे हमारी, उसके बाद हम लोग इसकी मैनिपुलेशन अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक कर देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमें लॉगिन कराना होता है यूज़र और पासवर्ड, चाहे हम डेटाबेस में कोई वैल्यू सेव कराना चाहें। तो व्यूअर्स आपने ये चीज़ देखी कि हमारे पास जो पेज है हमारा रिफ्रेश हो रहा था। और व्यूअर्स अब मैं यहाँ से इनपुट टाइप सबमिट हटा के बटन कर देता हूँ, बी यू बटन, ठीक है। और मैंने जब इनपुट टाइप बटन किया तो अब आप देखेंगे तो इस फॉर्म की कोई वैल्यू नहीं रहेगी, ये फॉर्म फॉर्म नहीं रहेगा, वो काम नहीं करेगा। तो जी व्यूअर्स अब आप देख रहे हैं ये कोई रिफ्रेश नहीं कर रहा है, ये किसी काम का भी नहीं है, ठीक है। ये जस्ट एक इनपुट हमारे पास बस, अब आप देख रहे हैं ये कोई काम नहीं कर रहा है। तो व्यूअर्स हम लोगों को एक बात ये याद रखनी है, हमेशा इनपुट टाइप आपको सबमिट रखनी है, ठीक है। या चाहे आप जावा स्क्रिप्ट से फॉर्म सबमिट करा रहे हो तो जब भी आपको वहाँ पे फिर सबमिट का फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा। और दूसरे नंबर पे हमें ये जितना काम है अपनी इनपुट्स जो हैं वो फॉर्म की टैग के अंदर रखनी है, ठीक है। इस बात का ख्याल आपने ज़रूर रखना है। और व्यूअर्स उसके बाद हम जब ये जो मैंने दो फॉर्म के अंदर method equal to post, action equal to index dot P H P, तो व्यूअर्स ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, हम, हम जब php के लिए डेटा लेंगे, जब हम डेटा लेंगे php में, तो हमारे पास एक ग्लोबल वेरिएबल होता है पोस्ट, तो व्यूअर्स यहाँ पर वो मेथड कहलाता है। और इसी तरह एक और, एक और ग्लोबल वेरिएबल होता है हमारे पास गेट। तो व्यूअर्स अगर हम गेट कर रहे हो, गेट के वेरिएबल से हम लोग डेटा लेंगे तो हम लोग यहाँ पे गेट लिखेंगे, ठीक है। और पोस्ट के से लेंगे तो हम लोग यहाँ पे सिंपली पोस्ट लिखेंगे। और व्यूअर्स यहाँ पर एक्शन के अंदर, एक्शन के एट्रीब्यूट के अंदर जो मैंने इसको वैल्यू दी है index dot P H P, तो व्यूअर्स अगर मैं ये वैल्यू खाली भी रखूँ ना तो मुझे प्रॉब्लम इसलिए नहीं होगा क्योंकि मैं इसी index dot P H P के पेज पर ही काम कर रहा हूँ। मैं डेटा लूँगा index dot P H P के पेज पे, php का जो मेरा काम होगा वो इसी पेज पर है, ठीक है, इसी इंडेक्स के पेज पर है। अदरवाइज अगर मेरा किसी और पेज पे काम होता, मैंने जस्ट यहाँ पे फॉर्म बना दिया और बाकी फॉर्म की वैल्यू मैं किसी और जगह जाकर ले रहा हूँ, किसी और पेज पे, तो मैं यहाँ उस पेज का पूरा पाथ दूंगा। बेशक किसी फोल्डर में हो तो फोल्डर का पाथ दूंगा, जैसे F O F O L D E R folder, फिर स्लैश करके पेज का नेम, ठीक है। इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। और ये कुछ हो सकता है अभी आपको थोड़ा आइडिया इतना सही तरह से समझ ना भी आया हो, लेकिन अब जब हम काम करेंगे तो मज़ीद समझ में आ जाएगा। तो व्यूअर्स हम लोग एक काम करते हैं, ठीक है। अब मैं आपको ये दिखा देता हूँ दोबारा से रिफ्रेश करा के। अब हमारे पास क्या हो रहा है, सर्वर रिफ्रेश कर रहा है और फॉर्म के टैग के अंदर हम लोगों ने ये फॉर्म बनाया है। तो व्यूअर्स मैं अब मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ कि हम लोगों ने इसकी इनपुट ले ली, कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, इससे इनपुट लेता हूँ इस फॉर्म से। तो व्यूअर्स मैं यहीं पर लेना चाह रहा हूँ, ठीक है, इनपुट। अब मैं चाहूँ तो किसी और पेज पे जा, एक न्यू पेज क्रिएट करूँ, उसमें इनपुट लूँ और उसके ऊपर डेटा अपना इनपुट लेके जो उसकी मैनिपुलेशन जो काम करना है वो कर लूँ। लेकिन मैं एक काम ये करता हूँ कि यहीं पर इनपुट ले लेता हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पे E C H O echo B R B R, ठीक है, यहाँ पे मैंने बी आर लगा दिया। और फिर एक हमारे पास सबसे पहले मैं क्या काम करता हूँ, एक वेरिएबल लेता हूँ और एन एम ई नेम, कोई भी नाम रख सकते हैं आप उसको। वेरिएबल के अंदर हम वैसे डायरेक्टली क्या काम करते हैं, स्ट्रिंग को स्टोर कराते हैं, ठीक है। हम लोग वैसे वेरिएबल के अंदर कोई वैल्यू स्टोर कराते हैं तो इस तरह से कराते हैं, लेकिन अब मैं इस वेरिएबल में यूज़र का इनपुट सेव करवाना चाह रहा हूँ। यूज़र का इनपुट कैसे सेव होगा, सिंपल हमारे पास आपने डॉलर का साइन लगाया, एक ग्लोबल वेरिएबल है, ठीक है, P O S T post. तो व्यूअर्स ये जो पोस्ट का वेरिएबल है हमारे पास ग्लोबल वेरिएबल कहलाता है ये। और उसके बाद यहाँ पर ये स्टार्ट करके इसको टर्मिनेटर लगा देंगे और इसके पैरेंथेसिस में हमें नेम देना है। पोस्ट नेम कौन सा, जो हमारी एच टी एम एल का फील्ड का नेम है। इस बात का ख्याल रखिएगा, जो हमारे इनपुट का नेम है वही इस वेरिएबल का नेम, वही हमें यहाँ पर नेम देना है कि हमें कौन से इनपुट से डेटा उठाना है, क्योंकि यहाँ मल्टीपल इनपुट होंगे तो हमें मल्टीपल पोस्ट यूज़ करने पड़ेंगे। ये नेम अब हम लोग यहाँ देंगे। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको सिंपल कॉपी कर लेता हूँ। तो व्यूअर्स ये जो नेम है हमारा, ये जो नेम का एट्रीब्यूट है, ये नेम का एट्रीब्यूट अगर आप नहीं देंगे तो आप डेटा जो है नहीं ले सकते हैं यहाँ से, ठीक है। php में आप डेटा नहीं ले सकते हैं, ठीक है। और यही नेम आपका यहाँ पर जस्ट इंटर हो जाएगा कि हम लोग इस वाले इनपुट से डेटा लेने जा रहे हैं। और ये और यहाँ पर मैंने क्या काम कर दिया, टेस्ट इनपुट डाल दिया। तो व्यूअर्स मैं आपको समझा देता हूँ मैंने क्या काम किया है यहाँ पर। और मैंने यहाँ पर इस वेरिएबल के अंदर वेरिएबल क्रिएट किया, ठीक है। उसके बाद इसको वैल्यू असाइन कर दी, कौन सी यूज़र से ले रहा हूँ मैं इनपुट। और यूज़र से मैं इनपुट किस तरह लूँगा, डॉलर का साइन लगा के, उसके बाद अंडर स्कोर और कैपिटल अल्फ़ाबेट में पोस्ट लिखना है, ठीक है, अदरवाइज प्रॉब्लम हो जाएगी। और फिर उसके बाद इसके आर्ग्यूमेंट स्टार्ट करने, इस वक्त मेरे जहन में इस ब्रैकेट का नाम नहीं आ रहा है, तो इस ये मेरे ख्याल, हाँ, स्मॉल ब्रैकेट, करली ब्रैकेट, और अब मेरे जहन में व्यूअर्स नाम नहीं आ रहा है, करली ब्रैकेट इसको नहीं कहते हैं, ठीक है, करली ब्रैकेट हमारे पास दूसरा होता है, इस वक्त जहन में नाम नहीं आ रहा। तो इन ब्रैकेट्स को स्टार्ट करने के बाद उसके पैरेंथेसिस आपने सिंगल कोटेशन के अंदर या डबल कोटेशन भी यूज़ कर लेंगे, कोई इशू नहीं होगा। तो आपने नेम लिखना है कि कौन सी इनपुट से हम लोग ले रहे हैं। तो व्यूअर्स अब ये जो हमारे पास, अब जो हम टेक्स्ट लिखेंगे ना, अब ये हमारा उसमें इस वेरिएबल में सेव होता रहेगा जैसे ही हम लोग सबमिट करेंगे। तो मैं एक काम ये करता हूँ, इसको रिफ्रेश करता हूँ। पहले आपके पास एरर आएगा यहाँ पर, वो भी मैं आपको आगे समझा दूंगा। तो व्यूअर्स अब आप देखिएगा, तो व्यूअर्स अब आप यहाँ पर अब देखें हमारे पास क्योंकि कुछ आ, हम लोगों ने इस डेटा की आगे मैनिपुलेशन हमने कुछ की नहीं है, हमने क्या काम किया, जस्ट वहाँ पर डेटा सेव करवा दिया है, ठीक है। हम हमने जस्ट उस वेरिएबल के अंदर ये डेटा सेव करा दिया। इस वक्त इसका हमारे पास यहाँ पर रिजल्ट नहीं आएगा। अब मैं सेव करवा के तो हमें कुछ नहीं करना है ना, जस्ट तो मैं क्या काम करता हूँ, इसी डेटा को वापस प्रिंट करा लेता हूँ मैं। जो इनपुट में होगा ना वो अब यहाँ पर लिख, लिखा हुआ हमें नज़र आ जाएगा, ई सी एच ओ एको, ठीक है। और, और क्योंकि हम लोगों को क्या काम कराना है, ये वेरिएबल प्रिंट कराना है। अब ये डेटा हमारा इस वेरिएबल में आ गया है जो हमने यूज़र से लिया था, ठीक है। अब हम जो यूज़र से डेटा ले रहे हैं व्यूअर्स वो इस वेरिएबल में आ गया और मैं यहाँ पर इस वेरिएबल को प्रिंट करा देता हूँ, यहाँ पर प्रिंट करा देता हूँ, ठीक है। तो अब आप देखेंगे कि किस तरह से हमारे पास ये काम हो रहा है। तो व्यूअर्स अब आप समझिएगा इसको। और अब हमने रिफ़्रेश किया, ठीक है, उसी तरह रेंडर किया। तो व्यूअर्स अब इस, अब मैं यहाँ पर क्योंकि ये डेटा आ चुका है, क्योंकि इससे पहले एक दफ़ा सेव हो चुका था वो, तो अब मैं यहाँ पर लिखता हूँ F A Y Y A Z, ठीक है। अब मैंने यहाँ से इनपुट किया और मैं यहाँ इसका, तो जी व्यूअर्स अब आप ये देख रहे हैं फयाज यहाँ पर आ गया, ये हमने यूज़र से इनपुट ले लिया, ठीक है। इसी तरह अब हमारी मर्जी है, हम इस इनपुट को चाहे डेटाबेस से लाके वैल्यू मैच कराएं, लॉगिन कराएं यूज़र को कि अगर ये ईमेल पासवर्ड हो तो हमारे डेटाबेस में चला जाए, और भी बहुत जितने भी, और हम लोग चाहे डेटा सेव कराना चाहें यूज़र का, तो व्यूअर्स वो आगे हम जब एप्लीकेशन जनरेट करेंगे, एप्लीकेशन फाउंडेशन के कोर्स में आएंगे तो आपको वो सारी चीज़ें हम लोग करेंगे, और ये उसी लिए हम ये चीज़ें सीख रहे हैं ताकि आपको इसका पहले यूज़ पता चल जाए। अब फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ my N A M E name I S is F A Y Y A Z, तो अब आप देखिएगा कि ये यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। तो जी व्यूअर्स अब आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास अब ये लिखा हुआ आ रहा है, और मैं ये चाहता हूँ कि भाई ये मुझे हेडिंग में नज़र आए, ठीक है। तो सिंपली मुझे क्या काम करना है, तो व्यूअर्स अब आपको आइडिया हो रहा होगा कि हम लोग यूज़र से इनपुट किस तरह से ले सकते हैं php के अंदर। तो मैं ये चाहता हूँ कि ये मुझे हेडिंग में नज़र आए, तो मैं काम ये कर लेता हूँ एच वन, आपको पता है सिंपली एच टी एम एल के अंदर php हम लोग किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। एच वन को क्लोज़ किया, यहाँ पर टर्मिनेटर लगा दिया और ये मैं वेरिएबल यहाँ से कट करके और इसके जहाँ पर हम लोग पेस्ट करना होता है हम लोगों को यहाँ पेस्ट कर देते हैं हेडिंग के अंदर। तो व्यूअर्स अब जो मैं टेक्स्ट लिखूंगा वो मेरे पास हेडिंग में नज़र आएगा, ठीक है। जिस तरह से मैं शो करना चाहूँ, चाहे पैराग्राफ में करना चाहूँ, एच टी एम एल आपको सिंपली यूज़ करना आना चाहिए। तो व्यूअर्स हम लोग अब इसको रेंडर करके देखते हैं, ठीक है, यानी रन करके देखते हैं ब्राउज़र पे। तो व्यूअर्स ये देख रहे हैं आप, माय नेम इज़ फयाज। अब मैं यहाँ पे ए एल आई अली लिखता हूँ और इसको सबमिट करता हूँ। तो जी व्यूअर्स अब आपको आइडिया हो गया कि किस तरह से हम लोग यूज़र से इनपुट लेते हैं। तो व्यूअर्स ये तो था हमारा पोस्ट का मेथड, ठीक है।
ये तो था हमारा पोस्ट का मेथड। और फिर हम लोग आगे चलेंगे, जब आपको कंडीशंस भी बताऊंगा तो इसमें इस, इस सेट की कंडीशन लगा के हम लोगों को काम करना चाहिए, ठीक है। तो ये तो था हमारा पोस्ट का मेथड। तो व्यूअर्स मैं अब एक और मेथड यूज़ करता हूँ गेट का। बल्कि गेट का मेथड समझाने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, पोस्ट और गेट का फ़र्क असल में मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। तो मैं आपको एक चीज़ ये बता दूं कि अब जैसे ही अब मैं खाली सबमिट करूंगा तो ऑब्वियसली बात है इसको कुछ नहीं लिखा हमने, तो एम्प्टी स्पेस ही आएगा हमारे पास। तो व्यूअर्स अब मैं यहाँ पे कोई टेक्स्ट लिख देता हूँ, ठीक है, एफ ए वाई वाई, बल्कि मैं लिखता हूँ vdotutorials.com, V D O T U T O R I A A L S dot C O M com W I T H with M O H A M M A D F A Y Y A Z with mohammad fayyaz, vdotutorials.com with mohammad fayyaz. Because जैसे ही मैंने इसको सबमिट किया तो मेरे पास ये तो लिखा हुआ आ गया, ठीक है। मैंने क्योंकि यूज़र से इनपुट लिया और यहाँ पर ये लिखा हुआ मेरे पास आ गया। लेकिन आप इसकी यहाँ पर देखें, इस एड्रेस बार के अंदर देखें हमारे पास, जिसके अंदर हम लोग एड्रेस लिखते हैं तो जस्ट index dot P H P आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ शो नहीं हो रहा है कि पीछे से क्या हुआ है, नेम नेम आया है, नेम आया है या नेम नहीं आया है, ठीक है, क्या हुआ है, जो भी हुआ है यहाँ पर हम लोगों को एड्रेस बार में शो नहीं हो रहा है। ये हमारा गेट का मेथड, पोस्ट का मेथड इस तरह काम करता है, ठीक है। और मैं अब एक काम ये कर लेता हूँ, अब मैं इसको खाली सबमिट करता हूँ और व्यूअर्स मैं अब इसके अंदर गेट का मेथड यूज़ करूँगा तो उसमें आप फ़र्क देखिएगा, बस एक छोटा सा ये डिफरेंस होता है। और गेट का मेथड एक क्यूरी स्ट्रिंग को लाने के लिए भी यूज़ होता है, जब हम लोग क्यूरी स्ट्रिंग पर आएंगे तो उसकी बाद में जब करूँगा। और व्यूअर्स मैं यहाँ से ये मेथड चेंज कर लेता हूँ, जी ई टी, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पोस्ट की जगह में गेट करना पड़ेगा, ठीक है, जस्ट सिंपली। बाकी वही तरीका है इसका कि आपको नेम देना है जी ई टी। तो व्यूअर्स अब मैं क्या काम कर रहा हूँ, यहाँ पे मैंने मैंने क्या बताया था, यहाँ पे जो हम मेथड यूज़ करेंगे, जो मेथड हम यहाँ php में लेने के लिए यूज़ करेंगे वो हमें यहाँ पर यूज़ करना है, ठीक है, वही यूज़ करना है, गेट या पोस्ट। तो जाहिर सी बात है पहले एच टी एम एल का फॉर्म बनता है, तो इसलिए आप पहले डिसाइड करेंगे कि गेट यूज़ करना है या पोस्ट यूज़ करना है, तो यहाँ पर आप वो देंगे और फिर यहाँ पर आप उससे डेटा लेना शुरू कर देंगे। और व्यूअर्स एक्शन मैंने आपको बताया था, अगर मैं ये ये वाला काम, ये php की जो काम है ये मैं किसी और पेज पे करूँ, किसी और पेज पे करना चाहूँ, मैं जस्ट एच टी एम एल अलहदा पेज में करूँ, php अलहदा पेज में करूँ, तो फिर मुझे यहाँ पर एक्शन के अंदर जो है उस पेज का लिंक देना होगा। फिर यहाँ पर इंडेक्स डॉट पी एच पी है, अब जो मैं उसका नाम रखूँगा यहीं दूंगा और डॉट पी एच पी तो देना ही है, ठीक है। तो बाकी जो डेटा पर जो हम फर्दर काम होता है वो हमारा वो हम आगे करते रहेंगे जो हमें ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो मैं जस्ट आपको ये समझाना चाह रहा था कि यूज़र से वैल्यू हम लोग किस तरह लेते हैं। तो व्यूअर्स अब हम लोग गेट का मेथड देख लेते हैं। तो अब देखिएगा गेट के मेथड से क्या फ़र्क पड़ेगा हमें, ठीक है। अब मैं गेट का मेथड रिफ्रेश कर देता हूँ और व्यूअर्स ये आपको क्योंकि यहाँ पर अनडिफाइंड वेरिएबल इसलिए देगा अनडिफाइंड इंडेक्स इसलिए देगा क्योंकि इसके अंदर अब कुछ लिखा हुआ नहीं है, ये खाली है और हम लोग गेट का मेथड यूज़ कर रहे हैं। तो मैं लिखता हूँ A L vdotutorials.com, ठीक है, बल्कि M O H A double M A D F A Y Y A Z mohammad fayyaz लिखता हूँ। तो फिर सब आप एड्रेस बार में फ़र्क देखिएगा इसका। अच्छा, वो एरर हमारे पास ख़त्म हो गया क्योंकि हमारे हमने ये फिल कर लिया। तो व्यूअर्स अब आप एड्रेस बार के अंदर देखें ज़रा गौर से, अब इसके अंदर हमारे पास क्या आ रहा है, हमारे पास एक तो उसका यूआरएल भी आ रहा है साइट का और फिर साथ में नेम भी आ रहा है हमारा, ठीक है। हमने जो अपने इनपुट का नेम रखा था वो भी आ रहा है और पूरा का पूरा हमारे पास ये वैल्यू उठ के आ रही है यहाँ पर भी। तो व्यूअर्स गेट और पोस्ट का ये फ़र्क होता है, इस चीज़ का आप ख्याल रखिएगा जहाँ जहाँ आपको जिस चीज़ की ज़रूरत पड़े। और व्यूअर्स गेट का वेरिएबल हम लोग जो है क्यूरी स्ट्रिंग से डेटा लाने के लिए भी जो है वो यूज़ करते हैं, ठीक है। क्यूरी स्ट्रिंग से जब हम डेटा रिसीव करते हैं उससे यूज़ करते हैं। तो व्यूअर्स क्यूरी स्ट्रिंग का क्यूरी स्ट्रिंग की बात अभी आई नहीं है तो इसलिए मैं वो चीज़ आपको बताना नहीं चाह रहा हूँ। बाकी डेटा हम लोग इसी तरह रिसीव करेंगे गेट करके। और व्यूअर्स तो इस क्लास सिर्फ इसी हवाले से थी कि हम लोग फॉर्म से यूज़र से डेटा किस तरह ले सकते हैं। तो व्यूअर्स मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आया होगा और vdotutorials.com पर आइए, हमारी प्रीवियस वीडियोस को ज़रूर देखिए। urdu video lecture हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि आपको लेटेस्ट जो है वो वीडियोस का अपडेट मिलता रहे। और व्यूअर्स अगर आपके जहन में कोई क्वेश्चन अराइज हो रहा है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट करिए, ईमेल करिए, जो भी। और इसके साथ साथ ये है कि mohammad fayyaz को अगली वीडियोज़ के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।